हाई फ्रेंज मैं हूँ शाहिन सेयद वेलकम टू माई चानल आज हम बनाएंगे मुस्लिम स्टाइल शादियो वाली बिर्यानी बिल्कुल जैसे आप किसी दावत पर खाते हैं उससे बिल्कुल भी कम नहीं है बनाने में बहुत ही आसान है मैंने कुछ टिप्स भी दिये हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं मैं तो सबसे पहले हमने मतन को मारिनेेट कर लेना है उसके लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम मतन लिया है इसको तीन से चार पानी से वोश कर लिया है तो टेबल स्पून अधरक और लसन का पेस्ट आट किया है एक टेबल स्पून हरी मिर्चों को ग्राइंड करके आट किया है, ये मिर्चे जादा तेज नहीं है 100 ग्राम दही या एक छोटा प्याला दही आप आट कर सकते हैं कुछ खड़े मसाले, इसमें एक तेज पत्ता, लौंग दालचिनी, काली मिर्च, हरी लाईची और बादियान आट किया है आदा छोटा चमबच हल्दी, एक चमबच भर के जीरा पाउडर, एक चमबच काट कर लाल मिर्च का पाउडर हमने हरी मिर्च आट की है, लेकिन लाल मिर्च से टेस्ट अच्छा आता है और थोड़ा सा मैने याप पर नमक आट किया है, मटन के हिसाब से दो से तीन बून केवरा एसेंस का इस्तेमाल कर रही हूँ है, अगर आपके पास केवरा एसेंस नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे बिल्कुल शादियों वाली बिर्यानी का टेस्ट आता है और एक छोटे नीबू का रस निकाल कर आट किया है सारी चीजों को हमने मिक्स कर लेना है मैंने इसको मारिनेट नहीं किया था, अगर आप चाहें तो दो घंटक मारिनेट कर सकते हैं पर मैं सजेस्ट करूँगी कि मारिनेट जरूर कीजेगा, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है मटन टेंडर भी हो जाता है और मटन का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है पर सारी चीजों को मिक्स करके इसको अब हम साइड में रख देते हैं दूसरी तरफ मैंने आपर प्रेशो कुकर का इस्तेमाल किया है अगर आप चाहें तो वैसल में बना सकते हैं आधा कप ओईल आट कर लिया है और 4-5 मीडियम ओनियन्स को स्लाइस करके आट कर लेना है आपने इसको हमने फ्राइ कर लेना है जब तक इसका कलर जो है ये ब्राउन नहीं हो जाता है बिल्कुल जैसे हम बिरियानी के लिए बिरिस्ता बनाते हैं उसी तरह से लाइट गोल्डन भी नहीं होना चाहिए और बहुत जादा डार्क गोल्डन भी नहीं आपके पूरे बिर्यानी का जो टेस्ट है वो आपके प्यास पर डिपेंड करता है तो ये देखे इस कलर पर आ जाए तो फिर आपने एक चौथाई हिस्सा निकाल लेना इसमें से गानिशिंग के लिए बाकी बचे प्यास में मैंने यहाँ पर मारिनेट किया हुआ मटन आड़ कर लिया है मटन आड़ करके इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मैंने टमाटर का इस्तिमाल यहाँ पर नहीं किया था आप चाहें तो एक टमाटर को प्यूरी करके आड़ कर सकते हैं या चौप करके थोड़ा सा मैंने एक चौथाई कप पानी आड़ कर लिया है मटन और दही ने अपना पानी रिलीज कर लेना है इसलिए पानी जादा आड़ नहीं करेंगे बस अब हमने प्रेशर कूकर का लेट कवर कर लेना है एक विसल लगा लेंगे हाई हीट पर और फिर सिमर करके 10 से 12 मिनट अगर आपका मटन सक्त है तो गलने के लिए थोड़ा टाइम जादा लगेगा जब तक वो वहाँ पर कुक हो रहा है तो यहाँ पर मैंने चावलों के लिए पानी उबलने के लिए रख दिया है नमक आपने इतना आड़ करना है कि चावल में फीका सा न लगे वो आप टेस्ट करके चेक कर सकते हैं पानी को हलका सॉल्टी लगना चीए एक टेबल स्पून ओइल आड़ किया है आप देसी की आड़ कर सकते हैं और थोड़ा सा कुछ कत्रा नीबू का रस उससे चावल छुटे और केले केले बनके त्यार होते हैं गरम मसाले में दो तेज पत्ता, लॉंग दालचीनी, काली मिर्च, हरी इलाइची और बादियान आड़ किया था तीन से चार हरी मिर्चों को थोड़ा सा स्लेट करके आड़ किया था यह फीकी वाली हरी मिर्चे हैं जो बिल्कुल भी तेज नहीं होती है पर इससे फ्लेवर अच्छा आता है पानी में जब तेज उबाल आजाए एक मिनिट के लिए बॉइल कर ले ताकि मसालो का फ्लेवर उतर जाए फिर आपने चावल आड़ करना है चावल को वाश करके आदा घंटा भीगोया था डावत का बिर्यानी राईस इस्तमाल कर रही हुए जो एक्स्ट्रा लॉंग ग्रेन होता है अपने वही इस्तमाल करना है उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और वो बहुत अच्छे बनके तियार होते है यहाँ देखिए साथ मिनिट के लिए उबाल लिया है मैंने और यह रेडी है इसमें कोई कणी नहीं है 90% डन है बस अब क्यास का फ्लेम ओफ करके पानी हमने निथार लेना है और उसको साइड में रख देते हैं अब यहाँ देखिए प्रेशर कूकर को मैंने खोल लिया है यह बिल्कुल ठंडा हो गया था इसकी ग्रेवी सी फॉर्म हो गई है बहुत जादा ग्रेवी नहीं है इसमें इसलिए मैं इसको बिल्कुल सुखाऊंगी नहीं इसको इसी तरह से हमने गानिश कर लेना है आप चाहें तो आप इसको इसी तरह से रुमाली रोटी के साथ नान के साथ रेलिश कर सकते ही यह कूरमा जैसा खाने में बहुत टेस्टी लगता है गानिशिंग के लिए थोड़ासा फ्राइड उनियंस थोड़ा सा धनिया और पुदीन आट कर लिया है अब जो चावल हमने बॉइल कर लिया था वो चावल मैंने याँ पर इसके उपर बिचा लिया है मैंने कूकर में ही बना लिया था इसको आप चाहे तो वैसल में भी बना सकते हैं लेकिन ये जल्दी बन कर त्यार हो जाता है इससे, टाइम भी सेव होता है और ग्यास भी सेव हो जाता है, तो बस इसको मैंने फैला लिया है, अब इसके ओपर गानिशिंग कर लेंगे, तला हुआ प्यास, हरा धनिया और पुदीन आट कर लिया है, धेर सारा, आप चाहे तो यहाँ पर केवरा एसेंस आट कर सकते हैं, ग्रीन फूट कलर अट किया है, और थोड़ा सा ओरेंज फूट कलर, अगर आपके पाउडर फॉर्म में कलर है, तो थोड़ा सा पानी में मिक्स करके फिर आप आट कर लें, ताकि वो अच्छे से स्प्रेड हो जाया उसके ओपर, देसी घी का इस्तिमाल किया है, अगर आप देसी घी आट नहीं करना चाते हैं, तो नीचे जब आपने मटन का कोर्मा बनाया था, उसमें जो ओईल अगर जाधा रह जाए तो आप थोड़ा सा निकाल के रख सकते हैं, और यहाँ पर उपर आट कर सकते हैं, बचा हुआ आपने नहीं रुखना है, गैस का फ्लेम हाई ही रखें, जैसे ही विसल आने को है, तो उसके पहले पहले बंद कर लें, बना नीचे से लग जाएगी ब्रियानी, बस कूकर को अपने ठाचरली ठंडा होने देना है, जब यह अच्छे से ठंडा हो जाए तो फिर आप इसको चेक कर लें, यह देखिए, कितने अच्छे से दम गई है, आप वैसल में भी बना सकते हैं, अगर आप वैसल में बना रहे हैं, तो एक गीला कपड़ा निचोड़कर उस पे लगाकर कवर कर ले, और लो फ्लेम पर, लो मीडियूम फ्लेम पर पांच से दस मिनिट या दस से कर ले, जब तक इस तरह से उसमें से फ्यूम नहीं निकलाते हैं, तो यह देखिए, बिर्यानी बहुत मजे की बनकर त्यार हुई है, बिल्कुल जैसे आप शादियों में दावतों पर खाते हैं, इसको आप रमजान में जरूर ट्राइ कीजेगा, बनाने में बहुत आसान ह बहुत जादे मसालों का इस्तमाल या ऐसी कोई चीज इस्तमाल नहीं की थी, जो आपके घर में अविलेबल नहीं हो, तो जरूर ट्राइ कीजेगा, रेसेपी पसंद आई हो, तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन जरूर हिट कीजेगा, फैमली फ्रेंज में शेर जरूर क कीजेगा और मेरे चानल को सिब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मेरा फेस्बुक पेज है और फेस्बुक ग्रूप, अगर आप जॉइन करना चाहते हैं, तो उसका लिंक मैंने दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आज के लिए इतना काफी है, फिर मिलती हूँ एक नहीं रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त चाहते हूँ, थैंक यू सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो, टेक गुड केर, बाई